नहीं उत्ते, या कोई ने जाते हैं, तो उसे पहता थाप होता है तो उसका साथी, जब इस विदा करके नहीं रहाता है, उदर फूंज में उत्ते हैं, लोगों एक तिछामें, अब उस श्राबों, फिरिज लगा तके नहीं खटता है, आपने या तो बात के दो, सुनाये मिन जीवन में एक सितारा था, वो डूप गया सो, डूप गया, अमब आनगों देखो, कितने उसके तारे तूटे, कितने किसी के प्यारे तूटे, जो तूटे, वो तूटे कहां मिले, पर बोलो तूटे तारों में, कम अग्रस भूत महाता है, ये, आर्दु तो बहुत इसपर्ष्ठ और उसको समझते जाएं गया, कि नहीं समझते जाएंगे, उसको जड़ा धीर से समझेगा, जो भीग गया सो बात के, जीवन में एक सितारा था, वो डूप गया, तो डूप गया, अमब आनगों को देखो, कितने इसके तूटे तारे, कि इतने इसके प्यारे शूटे, जो शूट गया तो बात समझ गया, जीवन में वो था कि एक तूशू, थे उस पर अंधित इछाओ तूम, वो शूट गया, तो शूट गया, मदवन की चाती को देखो, सुखीन इसकी कितनी जलिया, मुर्जाइन इसकी कितनी बालिया, जो मुर्जाइन भी वो कहा झिली, पर बोलो पर बोलो कि ये खूलो पर मदवन की अफोर बचाता है, जो बात समझे, जनधिकार पार्टी के परदेश इस तरही बैठक करी गई है और हमारे साथ बात करने के लिए जन अधिकार पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष और पूर मंत्री बाबु सिंग कुछ वहां मौझूद है बाबु जी आज परदेश इस तरही बैठक करी गई क्या कुछ फैसले करेगी आज हमारी जन परेट्यू पेंक के अगर चुना होंगे तो उसमें भी और जो 2023 में पार्लेमेंट का चुनावाने वाला है उसकी भी त्यारी करके हमें पार्लेमेंट का चुना भी बड़ी जोर सोर्ष से लड़ना है रास्ट्री अबेशेशन की भी आपने बात करी उसके बारे में कुछ रास्ट्री अदिवेशन हमारा इसी साल ऐक्टूबर नौमबर तक हो जाना चाहिए तो एक-दो महिना के पहले कर सकते हैं तो हम सितंबर नौमबर में रास्टी अदिवेशन हम लोग मत्पदेश में करेंगे मत्पदेश में विदहानसभा का चुनाओ भी है और हम पिछली लोगसभा इलेक्शन करीब आ रहा है। तो क्या कुछ तैयारिया है जनाद इकार पार्टी पूरी तयारी के साथ है और चुनाव में हम पूरी मजबूती साता की मेराज खान लगनों